ऐश्वर्य है आसमानों में। धन्यवाद sir.
Thank you. Honorable Shri G K Vasan. Honorable G K Vasan. माननीय शक्ति सिंह गोहिल।
धन्यवाद उपसभापति महोदय। मैं ऊर्जा संरक्षण संशोधन विधेयक के ऊपर अपने विचार रखने के लिए खड़ा हुआ हूं। माननीय उपसभापति महोदय, मैं बिल के उद्देश्य और कारण देख रहा था। कोई दो राय नहीं हो सकती है कि इस दुनिया में या देश में पर्यावरण अच्छा हो, क्लीन Energy के लिए हम चिंता करें, climate change की चैलेंज हमें ना रहे, चेंज की चैलेंज हमें ना फेस करनी पड़े, अच्छी बात है। पर उद्देश्य और कारण के साथ साथ जो बिल के प्रावधान है उसमें काफी कुछ हो सकता था, नहीं किया गया है। इस बात का मुझे दुख है। आप दिखाने के दांत कितने भी अच्छे हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, चबाने के दांत कैसे है आपके, उसके ऊपर आधार रहता है। और मैं ये कहना चाहता हूं कि हमारे देश में कहा जाता है माननीय उपसभापति महोदय कि रुपया बचाया वो रुपया कमाया के बराबर है। आपने बिल में इसकी चिंता नहीं की। जो आपके खुद के मिनिस्टर ऑफ environment का ओजोन सेल है, उसने कहा है आपको कि ये जो कूलिंग डिमांड एक्शन प्लान बने और कूलिंग डिमांड कम हो, उसके लिए सरकार को चिंता करनी चाहिए। ये आपको बताया गया है, आपको, आपको आगाह किया गया है, लेकिन आप इसकी चिंता नहीं करते हो। आपका टारगेट जो दिया गया है वो ये है कि 20 से 25% कूलिंग Energy डिमांड में बाय 36, 37 में, 37, 38 में आपको कम करनी है। आपका अगर मनोज झा जी सही कह रहे थे, अगर ये स्टैंडिंग कमेटी के पास जाता, ये सारी चीजों का अध्ययन होता, आपको दिखाया जाता सही रास्ता और इसमें आप प्रावधान करते तो अच्छा होता, क्योंकि ऑक्सफोर्ड इंडिया स्टैटिस्टिकल सर्वे में यह आया है कि आज हमारे वहां 8% हाउस होल्ड है वो एसी यूज करते हैं, लेकिन 10 साल बाद हमारे देश में सिनेरियो होगा कि चालीस पर, फोर्टी परसेंट इंडियंस, चालीस प्रतिशत भारतीय एसी यूज करने की नौबत आ जाएगी, करना पड़ेगा, climate change हो रहा है, जरूरत बन रही है। रिन्यूअल Energy इक्विपमेंट, यही कहता जो आपको जो कहता था कि आपके दिखाने के और चबाने के अलग है। आप कहते हो कि आपको क्लीन Energy को प्रमोट करना है, आप कहते हो कि हमें जो पर्यावरण को नुकसान देता है कार्बन डाइऑक्साइड, जो ग्रीन हाउस का गैस, उसे रोकना है, और आप क्या करते हो? रिन्यूअल Energy इक्विपमेंट जिसके पर जीएसटी पांच प्रतिशत था, आपने इसको बढ़ा के बारह प्रतिशत कर दिया। क्या ये आपके कदम है? मैं गुजारिश करूंगा मंत्री जी को कि फाइनेंस मंत्री जी से बात कीजिए और इसको कंट्रोल में लाने का काम आपको करना पड़ेगा। उप-, माननीय उपसभापति महोदय, इलेक्ट्रिसिटी जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से it's a concurrent list entry thirty eight के तहत है। हर राज्यों की अपनी अपनी परिस्थिति अलग है। आप सेंट्रल कानून बनाने की बजाय आप स्टेट को कहते और हर राज्यों को कहते कि as per concurrent list entry thirty eight हमारा भी अधिकार है, आपका भी अधिकार है, हम उस टारगेट तक पहुंचना चाहते हैं जहां पे हम forty percent fossil free energy का सर्जन करना चाहते हैं, आप कानून बनाइए। तो हर राज्य अपने हिसाब से करता है। हम Rajyasabha में बैठते हैं, हम स्टेट को रिप्रेजेंट करते हैं। मैं मानता हूं कि राज्यों को आप फेडरल स्ट्रक्चर में हो सकता है कि आपको कहीं बहुत बहुमत मिल जाता है और कहीं आपके हाथ से शासन चला जाता है, ये दौर है लोकतंत्र का, चलता रहता है। पर फेडरल स्ट्रक्चर में राज्यों के अधिकारों को ज्यादा से ज्यादा सुरक्षित करना ये सेंट्रल गवर्नमेंट की भी जिम्मेवारी है। मैं इंफ्रास्ट्रक्चर को भी आगे बढ़ाने की बात को जोर देता हूं, क्योंकि अगर आप ये नहीं करोगे और क्लीन Energy आपकी हुई और एक बॉटलनेक होगा तो फायदा क्या मिलेगा आपको इससे? तो इसलिए मैं ये भी गुजारिश करता हूं कि आपको इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना पड़ेगा। अगर हम सोलर Energy पैदा करते हैं, रात में तो सन नहीं है और जरूरत होती है रात को आठ बजे के बाद दफ्तर से छूटे, बिजनेस से आए, बाहर से आए, घर में फैमिली साथ बैठेगा, ऊर्जा की खपत ज्यादा होगी। तो क्या उस वक्त पे वो Energy वहां पे दिन की बनी हुई सेव हो सके, उसके लिए कोई ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर, ज्यादा आर एन डी हम करेंगे या नहीं। मैं माननीय उपसभापति महोदय ये कहता हूं कि एक परिवार गया एक साधु के पास और उन्हें कहा कि ये बच्चा जो हमारा है वो गुड़ बहुत खाता है, डॉक्टर कहते हैं कि इसके सेहत के लिए अच्छा नहीं है, वो हमारी नहीं मानता है, आपकी सुनेगा, आप कह दो कि गुड़ मत खाए। वो गुरुजी ने कहा कि पंद्रह दिन बाद आना। परिवार वापस चला गया। पंद्रह दिन बाद आए, गुरुजी ने बच्चे को कहा कि गुड़ मत खाना, सेहत के लिए अच्छा नहीं। वो परिवार ताजुब हो गया कि क्या हो गया, यही बात पंद्रह दिन पहले कह देते। क्यूरियोसिटी से जब पूछा तो गुरुजी ने कहा कि मैं खुद बहुत गुड़ खाता था, मैं बच्चे को कैसे कहूं कि तू गुड़ मत खाना। तो मैंने कहा पंद्रह दिन के बाद आ, मैंने गुड़ खाना बंद कर दिया। और फिर कहा, मैं इस सरकार को भी कहना चाहता हूं कि आप भाषण तो अच्छे देते हो कि दफ्तर में पंखा बंद करो, पर आप क्या करते हो उसको तो कभी देखा करो भाई साहब। क्या जरूरत थी? आप कहते हो कि environment बिगड़ रहा है, दिल्ली में सबसे ज्यादा पॉल्यूशन हो रहा है, ये बहुत बढ़िया बिल्डिंग में हम बैठते थे, आपने क्यों ऊर्जा का खपत किया, environment खराब करने के लिए विस्ता प्रोजेक्ट की क्या जरूरत थी? तो आप पहले गुड़ खाना बंद कीजिए दूसरों को सलाह देने से पहले। और मैं उस गुजरात से आता हूं माननीय उपसभापति महोदय, जहां महात्मा गांधी जी की विचारधारा और महात्मा गांधी जी की असर थी।
गांधी जी ने भी कहा था ये शक्कर वाले का उदाहरण।
और मैंने मैंने बहुत कम उम्र में कॉलेज में पढ़ता था और आ गया विधानसभा में और एक लंबे अरसे तक विधानसभा का रिप्रेजेंटेटिव रहा। मैंने बदल के दौर को देखा है वहां। गुजरात में मैंने देखा था, हमारे एक मंत्री हुआ करते थे बाबूभाई जसभाई पटेल, जो पहले मुख्यमंत्री थे, और कितनी आज तो environment की इतनी चैलेंज है। उन दिनों में अगर वो किसी सर्किट हाउस के कमरे में है, बाहर निकलने से पहले हर, हर बल्ब को बंद करेंगे, कहीं पर एक भी लाइट खुली नहीं छोड़ेंगे, फिर बाहर निकलेंगे। वो कभी भी मुख्यमंत्री थे, एक बार भी चार्टर्ड प्लेन से दिल्ली नहीं आए, वो हर बार सर्विस फ्लाइट से आते थे और वो कहते थे कि हमें ये अधिकार नहीं है कि हम environment को भी खराब करें। कभी-कभी मंत्री के तौर पे मैं उनके साथ मिनिस्टर रहा, एक प्रोग्राम साथ में होता था, वो कहते थे दो गाड़ी लेके क्यों जाए, दो टीए बिल क्यों बने, खर्चा क्यों बढ़े सरकार का, हम दोनों एक गाड़ी में जाएं। और एक गाड़ी में दूसरे मंत्री के साथ जाने वाले भी देखे मैंने, वो दौर भी देखा, एक और दौर भी देखा जहां कभी मुख्यमंत्री सर्विस फ्लाइट से नहीं, बेस्ट वेल लग्जूरियस एयरक्राफ्ट के बिना मुख्यमंत्री गुजरात के दिल्ली नहीं आ सकते थे। वो दौर भी मैंने देखा। मैं माननीय उपसभापति महोदय यही कहता हूं कि हमें जो इस बिल के अंदर प्रावधान करना चाहिए था उसमें खास आप कार्बन क्रेडिट ट्रेडिंग की बात करते हो और उसका रेगुलेशन कौन करेगा कार्बन ट्रेडिंग के लिए? जैसे कि हम शेयर का ट्रेडिंग करते हैं तो सेबी है, is a regulatory authority, SEBI regulate करती है। इलेक्ट्रिसिटी का ट्रेडिंग होता है, आपका सेंट्रल सर्क जो है, electricity regulatory commission, central regulatory electricity regulatory commission, वो उसका रेगुलराइजेशन करता है। एक मिनट दे दीजिए। और उसी तरह से आप अगर कार्बन ट्रेडिंग करना चाहते हो तो उसके लिए कार्बन क्रेडिट ट्रेडिंग के लिए कोई प्रावधान आपके इस बिल में नहीं है। माने दिखाने के बड़े हैं, चबाने के नहीं है। अच्छी मंशा हो तो अच्छा काम भी उसी दिशा में हो। इन्हीं बातों के साथ मैं मेरी बात खत्म करता हूं।
धन्यवाद माननीय Shaktisinh गोहिल। माननीय रामचंद्र झांगरा।